Hello viewers, welcome to my YouTube channel. सफ़ेद होते हुए बालों को काला करने के कुछ आसान से घरेलू नुस्खे। पहला उपाय है कच्चा पपीता। कच्चे पपीते को मिक्सी में ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना लीजिए। इस पेस्ट को हफ़्ते में तीन बार बालों और बालों की जड़ों पर आधे घंटे के लिए अप्लाई कीजिए। इससे बालों का गिरना बंद होगा और बाल काले भी होने लगेंगे। दोस्तों, आंवला बालों को लंबे समय तक काला बनाए रखने के लिए एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है। आंवला पाउडर में नींबू का रस मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट बना लीजिए। अब इसे आप अपने बालों की जड़ों में और बालों में आधे घंटे के लिए लगाएँ और फिर धो दें। हफ़्ते में दो बार इस उपाय को यूज़ कीजिए। इसके अलावा आप आंवले को अपनी डाइट में भी शामिल करें, बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों, अश्वगंधा और भृंगराज भी बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। अश्वगंधा और भृंगराज पाउडर को बराबर मात्रा में नारियल तेल में मिलाकर बालों की जड़ों में लगाएँ और दो घंटे के बाद गुनगुने पानी से बाल धो लीजिए। इससे भी बाल काफ़ी लंबे समय तक काले बने रहते हैं। अदरक का रस शहद में मिलाकर कम से कम एक सप्ताह में दो बार बालों की जड़ों में लगाने से भी बालों का सफ़ेद होना कम हो जाता है। रोज नहाने से आधा घंटा पहले सिर में प्याज का यानी अनियन का पेस्ट लगाएँ, इससे कुछ ही दिनों में बाल काले होने लगेंगे। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अपने कीमती कमेंट्स भी मुझे दीजिए। Thank you for watching my video.